अब ही फ्राइड़ को तो जोरो छों से स्काइल बन रहा है तो दो चीजे वन रही है चिकन बिर्यानी भी बन रहे और चिकन ड्राइ-वाइ-वी मसाला भी बन रहा ह् क्योंकि मेरे पास में अल्मोस्ट एक किलो चिकन है और एक किलो चिकन से अगर सिस में हमारे लिए दिर्याली बनाती हूँ तो चिकन ज्यादा हो जाता है तो हेलो फ्रेंज वेलकम बाक तो दे चैनल आप सब लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और आप लोग अभी फ्राइडे कुछ ना कुछ स्पेशल तो बनी रहा होगा तो दू लेट मी नो इन दे कमें सेक्शन बिलो कि क्या क्या स्पेशल बन रहा है मेरा तो यही सब हो रहा है तो छलिए मैं बना के फिर आपको दिखाती हूँ क्या ता बना रहा है यह चिकेन अल्मोस्ट हो गया है यह चिकेन कोशा के लिए थोड़ा समय ग्रेवी रखूंगी हल्का सा लाइक सेमी ग्रेवी तैप और अच्छे से मैंने इसको भून लिया है तो थोड़ा समय पानी डालूंगी आपक इसको गवर करके भी पाच मिनित रख दूंगी बस दन है चिकेन आलमोस्ट कोख हो गया है तो चिकेन जाते हो गया है और बिर्यानी की लिए चिकेन बनाउंगी और बस हो जाएगा फिर दम पे रिश दोड़ाके दिनन रहेनों गो जाएगा यह वाला चिकन जो है ना मैंने एकदम ही सिंपल बनाया है सिर्फ प्याज थोड़ा सा कट करके दिया है अध्रक लैसून का थोड़ा सा पेस्ट जीरा धनिया वही जो बेसिक मसाला होता है बस वो डाला और कुछ नहीं और मेरे पास ना दो कैपसिकम अधा-धा कट करके मैंने डाला था नूडल्स में तो वो आधा-धा दो दिन से पड़ा हुआ है और मैं ना कट किया हुआ वेजिटेबल या फिर कुछ भी बहुत जादा दिन फ्रिज में रखना प्रेफर नहीं करती हूँ मुझे एक स्मेल सा लगता है और डेफिनेटली हल्थ के लिए तो अच्छा ही नहीं तो मेरा कोई प्लान नहीं था इसमें बेल पेपर डालने का बट होता है ना फ्रिज में देख देखके मुझे बहुत इरिटेशन हो रहा था तो मैंने कट करके इसी में डाल दिया चलो अच्छा ही लगेगा और बेल पेपर्स खाने में मुझे तो बहुत अच्छा लगता है तो इसी में डालके और थोड़ा सा मैंने कज़प डाला है जब मैं इसको भून रही थी ना थो थोड़ा सा केज़प डालके साथ में भून गिया तो काफी अच्छा है एक दिन आप लोगों से शेयर किया था रील है उसका शॉर्ट्स वीडियो में डाला था अगर आप लोग चेक करना चाहते हो तो कर सकते हो अब बिर्यानी मसाला और यह मैं जब भी बिर्यानी बनाती हूँ तो फ्रेश ही बनाती हूँ तो उसका स्मेलना जादा अच्छा होता है तो इसलिए वह भी मैंने थोड़ी देर पहले ही बनाया है तो बस अब चिकन बनाऊंगी और राइस है ही तो उसको दम में डालूंगी बस हो जाएगा तो चिकन अल्मोस्ट हो ही गया है तो अभी मैं दम पे लगा दूंगी बस हो जाएगा बिर्यानी भी बीस मिनित में रेडी बाप पेटी ने फिर भी चिकन ले ही लिया क्योंकि चिकन घर पे बना हुआ है और लोब इन दोनों का समल नहीं रहा है तो कैसा बना है चिली चिकन टाइप बहुत अच्छा बना है चिली चिकन नहीं है और वो मैंने बेल पेपरस डाल दिया कटा हुआ था अच्छा है बहुत अच्छा है मैं भी खा लेती हूँ फिर बाद में आपसे मिलती हूँ जैए खेल रही है मिठंको जिम जाना है भी नहीं भी लेजी सती घंडी क्या होता है बहुत लेजी सा फिल होता है ज्यादा टाइम नी लीज नहीं अच्छा है और क्या कड़े समझ में ही आड़ा है अभी बज़रा है आट तो अभी हम खानवाना खाएंगे और अभी तक काफी अच्छा ही टाइम स्पेंट हुआ क्योंकि एक फ्रेंड आ गई थी तो उंपात किया उन लोग उस बहुत बहुत के वाट तो अभी हम खाना खाएंगे बिर्यानी में गरम कर रही है खाना खाके फिर थोड़ा सा टीवी देखेंगे आज तो फ्राइड है वीकेंड है एक आप लोग ने पता नहीं देखा होगा कि नहीं कांदा स्वामी करके एक मूवी है बट उसका बहुत सारा सीरीज है तीन-चार स तो अभी आया है कंदा स्वामी एंड किड्स दो देखेंगे वह काफी फन लगा इंडियान बेस्टी है काफी फन है लेक कॉमेडी टैप्स तो वह देखेंगे तो अपर अपने गेम रोम मीडिया रूम में रहें तो अभी चलिए खाना खालेते हैं तो यह हमारा चिकन करी थोड़ा सा यह भी ले लेंगे और सालेट यहां पर यह अभी बिरियानी जैना तो कब से बैठी है बिरियानी खाने के लिए लुक्स पक्का बिरियानी गैश्स मेल काफे अच्छा रही है अर बेंगोली बिरियानी मेना धनिया पुदीना कुछ भी यूजनी ओता तामाते भी यूजनी ओता कितने का प्लेट दोगे एक या तू बेंगॉली बिरियानी मिर्यानी पाच रुपे प्लीज फंद्रा डॉलर तो मिनिमम डॉलर मैं तो रुपे बुल था तो खाना बी स्टार्ट हो गया है कैसा बना है जैना हर जाना कुब अच्छा लगा चलिए तो बस अच्छे से खाना पीना हो गया है अभी मुवी देखेंगे और सो जाएंगे फिर फ्राइडे नाइट है तो कल जल्दी उठने का भी कोई टेंशन नहीं और थोड़ा सा बिर्यानी रह गया लेक हम तीनों लोह का तो लंच नहीं होगा हाँ थोड़ा सा चिकेन करी भी है तो सब कुछ मिला के लंच इस सौर्टेड तो मैं भी अराम से मुवी देखूंगी और कल सुभा अराम से थोड़ा लेट उठूंगी तो चलिए इसी के साथ मैं आज का व्लॉग भी खतम कर देती हूँ अगर आप लोग को कुछ भी अच् प्लीज दो लाइक शेर और सब्सक्राब तो मैं चैनल मिलती हूँ कल एक नए व्लॉग के साथ तिल दिन ठेक क्यर बाई